रहेगी नौकरी की कि आपको पहले नंबर पे कौन सी नौकरी चाहिए, दूसरे पे कौन सी चाहिए। पच्चीस हज़ार के आसपास वैकेंसीज हैं तो जो इन ग्यारह लाख में से टॉप पच्चीस हज़ार जो स्टूडेंट्स हैं, उन्हीं को मौका मिलेगा अलग अलग एग्जाम्स में भी बैठने का और अपना नौकरी पाने का। तो इस बार ये पच्चीस हज़ार स्टूडेंट्स को नौकरी मिलेगी। अगले सीईटी में ऐसे ही कुछ और टॉपर्स को नौकरी जो है वो दी जाएगी, ये उन्होंने बिल्कुल क्लियर बता दिया है। तो शायद अब आप किसी भी भ्रम में नहीं रहेंगे कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो अगर आपका स्कोर अच्छा नहीं है और आपको लगता है कि आपका स्कोर मेरिट में नहीं आ सकता, मेरिट में आने का मतलब होता है पिचहत्तर प्रतिशत के आसपास अगर आपका स्कोर है, यानी कि सौ में से सत्तर पिचहत्तर नंबर अगर आप लोगों के बन रहे हैं तो आप मान सकते हैं कि सेकंड पेपर के लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं। उससे नीचे अगर आपका स्कोर है, यानी कि पैंसठ के आसपास है, तो आप कहीं ना कहीं थोड़े से खतरे वाले जोन में आते हैं। तो जितने भी मेरे भाई बहन हैं उन सभी से एक रिक्वेस्ट मैं करना चाहूँगा दोस्तों, भेड़ चाल को ना चलते हुए आप लोग खुद तय करें कि आप लोगों के लिए क्या सही है और क्या गलत है। आप लोग मैच्योर हो चुके हैं, अब इतने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सही गलत के बारे में नॉलेज है। तो दोस्तों देखो, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन या फिर एसएससी जिसको हम बोलते हैं, उसके अंदर बहुत सारी वैकेंसीज अब आ रही हैं। जैसे जैसे इलेक्शन का टाइम और कैटेगरी में तो भी आपका सिलेक्शन जो है वहाँ पे वो हो। भाई बहन हैं आप सब, और शो ऑफ करने वाली आदत अपनी तो देखो भाई, और ना ही अपने बस का है भाई ये रैली वैलियों में जाना, ये धरने प्रदर्शन करना। हाँ वो अलग बात है, स्टूडेंट्स अभी भी हरियाणा पुलिस के लिए जो धरना प्रदर्शन पंचकुला में कर रहे हैं उनके लिए पूरा सपोर्ट है, बात है। आप स्टूडेंट्स भी ऐसे लोगों से दूरी बनाएँ जो लोग कुछ दिन पहले सीईटी क्वालीफाई के लिए आप लोगों को उकसा रहे थे और अब वो अपने बैच बेचने में लग गए हैं एसएससी के लिए और इन सब चीज़ों के लिए। ऐसे लोगों से दूर रहिए, इन लोगों को आपके भविष्य की नहीं पड़ी है भाई। इनको अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाने हैं, व्यूज़ बढ़ाने हैं, इनको अपनी ग्रोथ करनी है, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनके लिए क्वालिफाई नहीं होगा तो इनके लिए दूसरे एग्जाम के बैच तैयार हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को जो बताना चाहूँगा वो ये बताना चाहूँगा कि अगर आप सभी ने सी ग्रुप के लिए कोचिंग ली थी, सी ग्रुप के लिए कोई ऑनलाइन बैच लिया था और सी ग्रुप के लिए आपने तैयारी करी है, तो आपने हाई लेवल की तैयारी कर चुके हैं। आप डी ग्रुप के लिए आपको उस लेवल की तैयारी की ज़रूरत नहीं है, उससे नीचे रहकर आप तैयारी आराम से कर सकते हैं, लेवल को नीचे रख के तैयारी कर सकते हैं। तो आपको डी ग्रुप के लिए अलग से कोई बैच लेने की ज़रूरत नहीं है। सकते हैं अपने उस समय को उन टॉपिक्स के ऊपर, उन सब्जेक्ट्स के ऊपर लगा सकते हैं जिसमें आप कमज़ोर फील करते हैं। हज़ार रुपये भी बहुत होते हैं के लिए, ये वो मतलब पता नहीं आपको क्या-क्या बोला जाएगा।
हो सकता है वो सभी टीचर्स अच्छे हों, ऑथेंटिसिटी है, चाहे वो मैं ही क्यों ना हो, चाहे फिर और कोई भी। पाँच आए, पंद्रह आए, बीस आए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और पॉजिटिव पॉजिटिव दोस्तों से दूरी बना के रखिए, ठीक है? और पॉजिटिव माहौल अपने आसपास रखिए और बहकावे में ना आइए, भेड़ चाल से दूरी बनाएँ। और आपके लिए क्या सही है वो सिर्फ आप ही बता सकते हैं खुद को।